पवन सिंह के गानों में आजकल नई प्रतिभाओं को बहुत मौका मिल रहा और ऐसे में अंजलीराज जो एक बहुत ही उभरती हुई सिंगर हैं, उन्हें पवन सिंह ने धनधुआंहोजाई से रातों रात सुपरस्टार बना दिया। जी हाँ, अंजलि अपने हाल ही में दिए एक इंटरव्यू में कह रही हैं कि जो लोग सपना देखते हैं कि वो पवन के साथ गाएं, मैंने अपने पहले प्रोजेक्ट में ही पवन के साथ गाना गाया। आपको बता दें, अंजलि काफ़ी दिनों से स्ट्रगल कर रही थी और ऐसे में प्रियांशु सिंह की नज़र उन पर पड़ी और उन्होंने डमी बनाकर भेज दो और उस डमी को ही सिलेक्ट कर लिया गया, ऐसा कहना है अंजलीराज का। अंजलीराज पवन को अपना आइडल मानती हैं, खेसारी को अपना आइडल मानती हैं और शिल्पी राज को अपना आइडल मानती हैं। और तो और उन्हें ये विश्वास ही नहीं हो रहा है कि उन्होंने धनधुआं गाना गा लिया है और उन्हें लगातार बड़े-बड़े म्यूज़िक कंपनियों का ऑफर भी आ चुका है। जी हाँ, आपको जानकर हैरानी होगी, world wide record, S R K music जैसे कई बड़ी भोजपुरी की कंपनियां हैं जिन्होंने अंजलीराज को ऑफर किया है सोलो गाने का, जो कि हर एक सिंगर की मंशा होती है कि उसका कोई ना कोई सोलो सॉन्ग आए। अंजलीराज शिल्पी राज को अपना आइडल मानती हैं, इसलिए अपने नाम के लास्ट में वो राज लगाती हैं। साथ ही साथ यहाँ पवन सिंह का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरा पहला सॉन्ग पवन सिंह के साथ होगा। और तो और रिस्पेक्ट में वो पवन सिंह का नाम तक नहीं लेती हैं। साथ ही वो ये कहती हैं कि बस इस गाने के बाद रातों रात किस्मत इस तरह बदल गई कि कई बड़े चैनलों का ऑफर आ चुका है और मैंने कई गाने गा चुकी हूँ और लगातार गा भी रही हूँ। आगे आने वाले समय में दर्शक मेरे कई बेहतरीन सॉन्ग को सुनेंगे और मैं चाहती हूँ कि आगे मैं और भी पवन सिंह के साथ और खेसारी, समर सिंह, रितेश पांडे जैसे कई कलाकारों के साथ मैं अपना गाना गाऊं। तो क्या कहेंगे पवन सिंह की इस नई खोज के बारे में? आपको अंजलीराज की आवाज़ कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।